दोस्तों वेलकम, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का RAS Junction पर। तो acf का EVS का पेपर आ चुका है और इसको मैं डिस्कस कर रहा हूँ। वैसे तो ये पेपर डिस्कस करने लायक है ही नहीं, क्योंकि जो लेवल पेपर का दिया है वो कहीं से भी acf जैसे एग्जाम के लिए सूटेबल नहीं है, पर आरपीएससी जो भी करती है हमें उसको फॉलो करना है, तो पेपर तो डिस्कस करना ही है। तो ऑप्शंस आप अपने मैच करते चलें और फटाफट से जो है हम इसको सॉल्व कर लेंगे। तो भारत का जैव विविधता अधिनियम, अ, 2002 है, आंसर हमारा 4 हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद विश्व जैव विविधता दिवस 22 मई को मनाया जाता है। भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972, कुछ भी सॉल्व करने लायक नहीं है क्योंकि डेटा पूछा है सीधा सीधा स्ट्रेट। पर स्थानीय संरक्षण जिसको एक्सिटू कंजर्वेशन बोलते हैं उन्हीं के लिए होता है जो संकटग्रस्त पादप और जंतु होते हैं, क्योंकि उनको हमें बचाना होता है, वापस से इनको सर्वाइव करवाना होता है। स्वस्थानीय संरक्षण इन सिटू की बात करें तो जैवमंडल, राष्ट्रीय उद्यान और वन्यजीव अभ्यारण्य ये होते हैं, पवित्र जंगल जैसी कोई चीज इसमें नहीं होती है। चलिए इसके बाद में भारत कितने जैव भौगोलिक क्षेत्रों में 10 बायो जियोग्राफिकल रीजन्स है, मैंने आपको पढ़ाया भी था क्लास में। साइट्स क्या है? Convention on international trade of endangered species, संकटापन्न प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए सम्मेलन। भारत सरकार द्वारा बाघ परियोजना 1973 में शुरू की गई, जिसके बाद नेशनल पार्क्स स्थापित किए गए थे, अ, क-, जो टाइगर रिजर्व स्थापित किए गए थे, सॉरी। किस राज्य में गिर राष्ट्रीय उद्यान है? गुजरात का गिर राष्ट्रीय उद्यान है। बीज बचाओ आंदोलन हिमालय तलहटी में, अ, उत्तराखंड में किया गया था। निम्नलिखित में से कौन युग में बेमेल है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जिम कार्बेट, ये नहीं है, एक्चुअल में हुलॉक गिबन आपके नॉर्थ ईस्ट में पाया जाता है। भारत में वन्यजीव सप्ताह पहले सप्ताह में ही मनाया जाता है, इस बार 2 से 8 था, कई बार 1 से 7 भी रहा है, तो पहले सप्ताह में ही इसको मनाया जाता है। सूर्य से सौर ऊर्जा सीधा सीधा विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के रूप में निकलती है, तरंगों के रूप में। रामसर कन्वेंशन 1971 नम भूमि के संरक्षण के लिए है। अधिकतम कार्बन, पीट, लिग्नाइट, बिटुमनी और एंथ्रेसाइट, तो चौथा सबसे ज्यादा एंथ्रेसाइट में होता है। नाइट्रोजन उर्वरक की अधिकता से क्या होता है? कीटों की समस्याएं भी होती है, फल नहीं लग पाते हैं और वृद्धि की समस्याएं भी हो जाती है, तो चारों ही इसमें हो जाएंगे। सिंचाई जल में लवणीयता नापी जाती है, सार वैल्यू जो है, सार वैल्यू के माध्यम से इसे मापा जाता है। भूस्खलन, भूस्खलन क्यों हो रहा है? चारों ही कारण है, सड़कों में कटाव, भूकंपीय गतिविधि, वनों की कटाई और शहरीकरण। तो आंसर आपका 4 हो जाएगा यहाँ पर। खनन के पश्चात उसी भूमि के मूल अवस्था में आने को क्या बोलते हैं? रिक्लेमेशन, ठीक है, लैंड रिक्लेमेशन या भूमि उद्धार इसको कहा जाता है। कौन सा कीटनाशक नहीं है? देखो मेटल्डिहाइड मोलस्कसाइड है, डीडीटी और मेलाथाइन इंसेक्टिसाइड है, और बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटारिक अम्ल ये नहीं है। मैं, मैं जहां तक मानता हूं मे बी ये डिफरेंस मेटल्डिहाइड या बीटा हाइड्रोक्सी में हो सकता है, लेकिन आंसर जहां तक है बीटा हाइड्रोक्सी होगा, क्योंकि डीडीटी और मेलाथियन दोनों इंसेक्टिसाइड हैं और मेटल्डिहाइड एक मोलस्कसाइड है, तो इनको सबको हम पेस्टिसाइड्स में रख सकते हैं, ठीक है। चलिए, सौर ऊर्जा, जल विद्युत, बहुत सिंपल प्रश्न, नवीकरणीय ऊर्जा हो जाएगा आंसर आपका। अ, जैव ईंधन का निर्माण तीनों से ही होता है, रतनजोत, चुकंदर और कैसावा तीनों से ही होता है। नगरपालिका क्षेत्र 300 मीटर, अ, जो है 2009 का जो नगरपालिका हमारा अधिनियम है उसके अंतर्गत 300 स्क्वायर मीटर, 300 वर्ग मीटर से अधिक के क्षेत्रों पर ये लगवाना अनिवार्य है।
किस प्रकार के वन अधिकतम है? तो वैसे तो आपके अर्धशुष्क पर्णपाती वन होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो है उष्ण कटिबंधीय नम पर्णपाती वनों को ही रखना पड़ेगा, सत्रह प्रतिशत के करीब होते हैं। किसी भी खाद्य श्रृंखला में सर्वाधिक होते हैं तो उत्पादक ही सर्वाधिक होते हैं, उसके बाद ऊपर की तरफ स्तर घटता जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक झील में द्वितीयक पोषक स्तर है, तो द्वितीयक पोषक स्तर पहले पादप प्लवक होते हैं, फिर जंतु प्लवक इसमें होते हैं, तो झील में दूसरा स्तर जंतु प्लवक का है। एक समुदाय जो स्थिर एवं जलवायु के साथ संतुलन स्थापित कर ले उसे क्या बोलते हैं? क्लाइमैक्स, चरमोत्कर्ष समुदाय, जो सबसे, जैसे मनुष्य एक क्लाइमैक्स समुदाय है, ठीक है। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट है लोटका वोल्टेरा मॉडल, तो इसका मैं क्लियर नहीं कर पाया हूँ, ठीक है, तो इस पर मैं अभी इस एक प्रश्न को मैं छोड़ूंगा। ये आपका प्रे और प्रेडेटर को लेकर के है, ठीक है, प्रे और प्रेडेटर का मॉडल है, बट इसको मैंने डिटेल में देखा नहीं है, तो इसका अगर आप में से किसी भी स्टूडेंट को पता है, अगर पढ़ा होगा आपने, तो ये एक अलग से एक्सेप्शन जैसा क्वेश्चन है। चलिए, उच्चतम स्थैतिक ऊर्जा पाई जाती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा ऊर्जा, स्थैतिक ऊर्जा उत्पादकों में होती है, फिर नीचे घटती जाती है जैसे जैसे आप ऊपर वाले स्तर पर जाते हो। पारिस्थितिक तंत्र एक समय में अवधि के पश्चात परिवर्तित होते हैं, उसको बोलते हैं इकोलॉजिकल सक्सेशन, ठीक है, एक स्तर से दूसरा स्तर उसमें स्थापित होता है। शंकुधारी वन कहाँ पर है? तो ऊंचाई वाले क्षेत्रों में, पूर्वी हिमालय क्षेत्र में ये पाए जाते हैं। बेर, बबूल, नीम सीधे सीधे अर्धशुष्क वन हो गए, राजस्थान जैसे क्षेत्रों में ये मिलते हैं। आंशिक रूप से परिबद्ध तटीय क्षेत्र जिसमें एक से अधिक नदी बहते हो, उसको क्या बोलते हैं हम? एस्चुरीज, ज्वार नदमुख इसको बोलते हैं, क्योंकि समुद्र से भी जुड़ा होता है। गलत कथन क्या होगा? इकोटोन में प्रजातियों की संख्या कम होती है, ये गलत है क्योंकि इसमें दोनों ही क्षेत्रों की मिश्रित जनसंख्या पाई जाती है, तो बहुत से उभयचर भी इनमें मिलते हैं इकोटोन में, तो ज्यादा होती है यहाँ पर संख्या, तो गलत कथन ये हो गया। शाकवर्ती खाद्य श्रृंखला में प्रथम पोषक स्तर में जीव होते हैं पौधे, पौधों से शुरुआत होती है इनकी। अपघटक कौन कौन से होते हैं? तो कवक और जीवाणु, इनको अपघटक कहते हैं, विषाणु अपघटक नहीं होते हैं। स्टॉक होल्डर, प्रबंधन और कर्मचारियों के लिए उचित स्तर के मुनाफे के साथ कारपोरेट नागरिकता, तो ये आपके कॉर्पोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी में होती है, आपको टॉपिक भी था। सुरक्षा का अधिकार सूचित करने, ये सारे के सारे अधिकार एक उपभोक्ता के अधिकार होते हैं, तो उपभोक्तावाद में ही आते हैं। एक भूमि की एकल इकाई का अपवहन तंत्र, ठीक है, क्या प्रश्न है? अपवहन तंत्र के साथ प्रबंधन करना, तो वाटरशेड मैनेजमेंट इसको कहा जाता है। कौन सी गैस हरित ग्रह गैस है? हरित ग्रह गैस कौन सी है यहाँ पर? CO2 को। वैसे तो देखो CO को भी आप मान सकते हैं, NO2 भी मान सकते हैं, लेकिन यहाँ पर बेस्ट सूटेबल ऑप्शन CO2 है। अम्लीय वर्षा में होता है सल्फ्यूरिक अम्ल, यहाँ पर होता है अम्लीय वर्षा में। बहुत ही सिंपल से प्रश्न पूछे हैं। ओजोन परत पृथ्वी की सतह से क्षोभमंडल के ऊपर का जो एरिया है 18 किलोमीटर से ऊपर का, तो 15 से 35 किलोमीटर के ऊपर में ये पाई जाती है।
पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी डेटा का प्रश्न है। आ, कौन सा अधिनियम राष्ट्रीय उद्यान वन्य जीव ये भी उन्नीस सौ छियासी का पर्यावरण संरक्षण अधिनियम ए आंसर हो जाएगा। कौन सा एक कथन राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण अधिनियम के बारे में गलत है? तो चौबीसवें अनुच्छेद से संबंधित नहीं है। चौबीसवां तो आप सभी जानते हैं, वैसे भी बच्चों के लिए है ये, बाल जो शोषण है उसको रोकने के लिए। कौन सा कथन स्टॉकहोम के बारे में सही है, ये आपको बताना है। तो देखो दोस्तों, ये स्वीडन में पाँच जून से शुरू हुआ था तो ये तो गलत हो गया। ये सही है कि पर्यावरण मुद्दों पर पहला सम्मेलन था। रियो नहीं बोलते, रियो 1992 को बोलते हैं। तो ऑप्शन हमारे पास जो बचता है फिर थर्ड बच जाता है, ठीक है, सेकंड और फोर्थ ही आंसर होगा। पर्यावरण के संबंध में गंदा दर्जन, परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स जो होते हैं उनको हम बोलते हैं, बारह के करीब ये हैं तो इनको डर्टी डोजन कहा जाता है। तो आंसर हो जाएगा केवल दो। ईआईए प्रक्रिया की स्क्रीनिंग का भाग नहीं है, तो डिटर्मिनेशन वेदर प्रोजेक्ट में है सिग्निफिकेंट एनवायरनमेंट इफेक्ट, ये चीज सबसे लास्ट में होती है, ठीक है, बाकी सारे पहले हो जाते हैं तो स्क्रीनिंग में आते हैं। प्रथम प्रकाश रासायनिक धुंध लंदन स्मॉग के रूप में मैंने पढ़ाया था ईआईए वाली क्लासेस में, हमारी सॉरी जो एनवायरनमेंट की क्लासेस थी उनमें। खतरनाक अपशिष्ट प्रबंधन अधिनियम 1989 में सबसे पहले प्रभावी हुए भारत में। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान नई दिल्ली में है, बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न। सिस्मोग्राफ भूकंप तरंगों को, पी तरंगों को दर्ज करता है, ठीक है, पी तरंगों को ये दर्ज करता है। अम्ल वर्षा में सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड दोनों होते हैं, ये भी एक और दूसरा क्वेश्चन वही अम्ल वर्षा से जुड़ा गया। भोपाल गैस, मिथाइल आइसोसाइनेट सभी ने पढ़ा है। ध्वनि को मापने की इकाई डेसिबल होती है। समुद्र के नीचे सुनामी आती है। अब ये प्रश्न तो कोई भी आठवीं से दसवीं क्लास के बच्चे जिन्होंने अपनी बुक्स में एनवायरनमेंट पढ़ा है वो भी कर सकते हैं। कौन सा प्रोटोकॉल सम्मेलन ओजोन परत के शरणकारी, तो वियना कन्वेंशन जो है उसके अंतर्गत ये हुआ था, फिर बाद में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल और बाकी हमने देखे। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड उन्नीस सौ चौहत्तर में स्थापित किया गया। किगाली कन्वेंशन एचएफसी के उपयोग को कम करने के लिए किगाली में आयोजित की गई थी, ठीक है, संशोधन किया गया था। कौन से कथन ओजोन के बारे में सही है? तो ओजोन के बारे में सही कौन सा होगा हमारा कथन? एक, दो और चार। इसकी मोटाई डॉप्सन में होती है, रैम में नहीं होती, तो तीसरा गलत हो जाएगा, ठीक है। भारतीय मगरमच्छ संरक्षण परियोजना कब आई थी? 1975 में। भारतीय वनस्पति संरक्षण क्षेत्रीय कार्यालय कहाँ पर है? जोधपुर में स्थित है, राजस्थान में। जंगली गधा गुजरात में स्थित है। कौन सा समुदाय वन्यजीव संरक्षण सुरक्षा? बिश्नोई। देखो क्या बताएं, मतलब इन प्रश्नों को करते समय आपने भी देखा होगा कि ये कोई पेपर का लेवल नहीं है। आरपीएससी ने एक बिल्कुल सिंपल लेवल का पेपर पूछ लिया, वो भी ग्रेड वन जैसे एग्जाम के लिए, जो निश्चित रूप से आर जो आरपीएससी है उसकी जो लापरवाही है उसको दर्शाता है कि अच्छे पढ़ने वाले बच्चों के साथ तो बहुत बुरा यहाँ पर हुआ है जिन्होंने बहुत मेहनत की है। भारत द्वारा हाथी परियोजना उन्नीस सौ बानवे में लॉन्च हुई। नंदा देवी बायोस्फीयर आपके उत्तराखंड में है। आईयूसीएन का कार्यालय स्विट्जरलैंड में है। अब ये ऐसे प्रश्नों का आंसर इसी तरह बताया जाता है। राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में नहीं है, मोलेम गोवा में है, ठीक है। राजस्थान का रामसर, सांभर और केवलादेव दो हम पढ़ते हैं।
ओके, कोई एक प्रजाति है जो बहुत बड़ी मात्रा में लेकिन केवल एक ही हिस्से में पाई जाती है तो वो एंडेमिक होती है, स्थानिक। कई बार मैंने आपको पढ़ाया। असुमेलित कौन सा है? कान्हा। कान्हा उत्तर प्रदेश में नहीं है, ठीक है। चलिए इसके बाद में है असुमेलित युग में उड़न गिलहरी, ये सीता माता अभ्यारण्य में, माउंट आबू में नहीं है। सतत विकास की अवधारणा किसमें दी गई? पर्यावरण एवं विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, जो उन्नीस सौ बानवे का पृथ्वी सम्मेलन जिसको हम कहते हैं। पर्यावरण नियोजन भारत में उन्नीस सौ बावन में शुरू हुआ। संयुक्त राष्ट्र विश्व जनसंख्या दिवस जुलाई 11 को। अत्यधिक जनसंख्या का निम्न में से कौन सा परिणाम है? भूमि और नवीकरणीय संसाधनों पर दबाव, बिल्कुल ये इसका परिणाम है। भारत में हरित क्रांति बताइए, ये तो हर कोई जानता है, जिसने लूसेंट पढ़ी है वो भी कर देगा। कौन सी जल से उत्पन्न बीमारी नहीं है? मलेरिया, ठीक है। चलिए निम्नलिखित में से किसे किससे कैंसर होता है? कार्सिनोजेंस। अब बताओ, इनको ये पूछना चाहिए था उसके डिफरेंट टाइप, और ये पूछ रहा है सीधा भाई कार्सिनोजेंस के बारे में क्वेश्चन। कौन सी बीमारी जल जनित है? तो गलसुआ को छोड़कर सारी बीमारियां हैं, तो एक दो तीन चार, आंसर आ जाएगा तीन। एचआईवी नहीं फैलता है हाथ मिलाने और साथ खाने से, बहुत ऐड आपने देखा होगा इसका। कौन सा कथन रेगिस्तान के बारे में सही है? तो पहला ऑप्शन सही है, बाकी तीनों यहाँ पर गलत हैं, ठीक है। चलिए संयुक्त वन प्रबंधन, ये जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट होता है, सरकार और स्थानीय लोग मिलकर करते हैं। असुमेलित कौन सा है? विश्व जैव विविधता दिवस, ऊपर हमने पढ़ा ही था, बाईस मई को मनाया जाता है। भारत सरकार ने ईआईए के लिए तो सबसे पहले उन्नीस सौ चौरानवे में शुरू किया, फिर छियानवे अट्ठानवे दो हजार में संशोधन किया है। स्वीकृति आवश्यकता शुरुआत सत्ताईस जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे से। ईएमएस क्या होता है? एनवायरमेंट मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है, ये भी आपका टॉपिक था एक। नासा द्वारा प्रथम सुदूर संवेदन, वैसे तो टीओआर का नाम आपको हर जगह मिलेगा, लेकिन लैंडसेट वन जो है, इस इनमें से लैंडसेट वन को ही हम काउंट करेंगे, तो पहला आंसर होगा। पर्यावरण लेखा परीक्षा प्राप्त करने में मदद करते हैं आ, सभी चीजें, संसाधन अनुकूलन से लेकर अपशिष्ट में कमी लाने और लोक जागरूकता में ये मदद करता है। पर्यावरण प्रभाव आकलन ईआईए ईआईए के अंतर्गत उन्नीस सौ छियासी में इसको अधिनियमित किया, इसको एक मतलब स्टैट्यूटरी तरीके से रोका गया। पर्यावरण प्रभाव आकलन के लिए सबसे अच्छी विधि लियोपोल्ड मैट्रिक्स को हम कहेंगे। पर्यावरण प्रभाव आकलन सबसे पहले 1960 में संयुक्त राज्य अमेरिका में शुरू हुआ। जीआईएस जीआईएस स्पेटियल डेटा देता है, जहां पर आप स्थानिक आंकड़ों को जो है आप जो टू डी फॉर्म में इनको स्थापित करते हैं, टू डी और थ्री डी में। पर्यावरण प्रभाव आकलन में ईएसी क्या होती है? एनवायरमेंट असेसमेंट कमेटी होती है, तो पर्यावरण अनुमोदन कमेटी बोलते हैं इसको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद सुदूर संवेदन, ओके, इसको हम बोलेंगे एक्सपर्ट, सॉरी सॉरी सॉरी, ये पर्यावरण अनुमोदन नहीं है, इसका आंसर होगा एक्सपर्ट अनुमोदन कमेटी, ठीक है, एक्सपर्ट असेसमेंट कमेटी, ईएसी होगा। आ, मुझे कंफ्यूजन हो गया यहाँ पर, ईएसी होगा इसका, ठीक है। चलिए सुदूर संवेदन में ऊर्जा का कौन सा स्रोत मुख्यतः काम में लिया जाता है? विद्युत चुंबकीय तरंगों का ही प्रयोग किया जाता है, उनको जब वो परावर्तित होकर आती है तो उनको कैप्चर किया जाता है और उनके माध्यम से होता है ये। तो एक्टिव और पैसिव हमने पढ़ा था। पर्यावरण प्रभाव आकलन का पद, सबसे पहले स्क्रीनिंग, फिर स्कूपिंग, फिर प्रभाव विश्लेषण, फिर प्रबंधन।
निम्न पर विचार कीजिए। तो ये एक जो मेथडोलॉजी होती है ईआईए की, वो है यहाँ पर। तो पांचों के पांचों इसके पार्ट हैं। जलवायु परिवर्तन पर भारत की पहली राष्ट्रीय कार्य योजना कब आई? 2008 में ये कार्य योजना आई थी, पहली कार्य योजना, ठीक है। चलिए, क्योटो प्रोटोकॉल औद्योगिक क्षेत्र द्वारा ग्रीन हाउस गैसों में उत्सर्जन को कम करने के लिए लाया गया। भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में जीवन के अधिकार के बारे में अनुच्छेद 21 में कहा गया है? बेसल कन्वेंशन हैजार्डस वास्ट के लिए है, उनके निस्तारण के लिए है। यूएनएफसीसीसी किसके लिए है? क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए, मतलब टेम्परेचर को रोकने के लिए। मानव परिणाम सम्मेलन कहाँ हुआ? स्टॉकहोम में, सबसे पहला कन्वेंशन। राजस्थान प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, कुल पंद्रह बोर्ड हमारे जून 2019 तक थे। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन परत के संरक्षण से जुड़ा हुआ है, ऐसी गैसों को रोकता है। रियो घोषणा पत्र का सत्रहवां सिद्धांत ईआईए असेसमेंट से रिलेटेड है। राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण कब स्थापित किया गया? 2010 में। आईएसओ पर्यावरण का ऑडिट प्रोटोकॉल है आपका आईएसओ 14001। तापीय प्रदूषण तीनों में ही होता है, तीनों पर ही ये प्रभाव डालता है, जो हमारे न्यूक्लियर पावर प्लांट से निकलने वाला पानी होता है उसकी वजह से और बाकी चीज़ों से। भारतीय पारिस्थितिकी आर मिश्रा, ठीक है। विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून, राजस्थान का राज्य पुष्प रोहिड़ा। क्या डिस्कशन करना इनमें, ये सब पढ़े हुए हैं आपके, ये तो बेसिक, बिल्कुल बेसिक ज्ञान इन्होंने पूछ लिया। लुप्तप्राय पक्षी गोडावण है, सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला अरावली पर्वत श्रृंखला है। खेजड़ली गांव तो जोधपुर में है। हवा की गति नॉटिकल मील प्रति घंटा में नापी जाती है, ठीक है। कैंडेला ज्योति तीव्रता, डेसिबल ध्वनि की और रिक्टर पैमाने पर आप भूकंप को नापते हैं। वायुमंडल में वायु का वेग उच्च दाब से निम्न दाब की ओर होता है तो वायुमंडल का दबाव निर्धारित करता है। प्रसिद्ध खारी झील सांभर झील है, नमक निकलता है वहां से। कौन सा एक सम्मेलन पृथ्वी सम्मेलन के नाम से जाना जाता है? तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण और विकास सम्मेलन को ही हम पृथ्वी सम्मेलन कहते हैं, मैंने पहले बताया आपको। उच्च स्तर का निम्न, उच्च स्तर का निम्न में से कौन सा एक सही क्रम है? नीचे से ऊंचा, पहले समष्टि, फिर समुदाय, पारिस्थितिक तंत्र और जीवों, चौथा आंसर हो जाएगा। और अकार्बनिक पदार्थों के ऑक्सीकरण से ऊर्जा प्राप्त करने वाले जीव क्या कहलाते हैं? कीमोलिथो ऑटोट्राफ। अभी चलो सुनो दोस्तों, ये तो हो गया आपके पेपर के बारे में। आपने देखा कि इस पेपर का लेवल देख करके कोई नहीं कह सकता कि इस लेवल के भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं ACF जैसे एग्जामों में, तो ऐसा भी हो सकता है। तो जो बच्चे पहले तो आरपीएससी क्या करता है, तीन तीन साल तक तैयारी करवाता है और उसके बाद बोलता है कि ये लो टॉफ़ी खा लो, तो ये टॉफ़ी खिलाने वाली बात है, ठीक है। चलिए तो ठीक है, देखते हैं। अब तो पहले पेपर का कोई रोल ही नहीं रहा, सेकंड पेपर ही निर्धारित करेगा कि क्या कुछ हो सकता है। तो तैयारी कीजिए। चलिए, तो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, और डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, वहाँ से आप क्या कर सकते हो, एक कोर्स मैंने दिया है तो वहाँ पर आप ये पेपर मैं आपको देने की कोशिश करूँगा, वहाँ आप अपने आंसर्स देना ताकि आपको ये पता चल जाएगा कि कितने बच्चों में आपकी कौन सी रैंक है। चलिए, thank you.